हमारा लैप्टप बहुत ज्यादा है और कोई भी सॉफ्टवेर चलते चलते एक दम से स्टॉक हो जाता है ऐसा मेरे साथ भी कही पार होता है तो हमें करना कुछ भी नहीं है हमें सिंप्ली कुछ भी हैंग हो हमें सींप्ली थोड़ा सा मतलब अगर हैंग हो रहा है तो उसे हम छोड़ दें थोड़े दिर के लिए 5-10 सेकॉंड के लिए और फिर हम विंडो बटन को प्रेस करने पर हमारा करसर डुबारा से चलने लगता है फिर हम रिफ्रेश करके हमें धॉब फिर जाना है और फिर यहां पर हमें जाना है नीचिए यहां पर अब देख सकेगी नीचे आते जाएए आपको दिखरा होगा करसर मेरा विंडोज एक्स्प्लोर लिखा हुआ है इस पर हमें क्लिक करना है और यहां से हमें से रिस्टाइट कर देंगे यह थोड़ा सा टाइम लेगा पूरा सेट अप होने में लेकिन इससे इंशाला हमारी सारी जो भी प्रॉब कर रहा है और बहुत ही अच्छे से काम कर रहा है और इंशाला कोई दिख्रत करनी आएगी ठीक के आई होप आपके लोगों के लिए हैल्पूल रहा होगा और अगर और कोई भी मुझसे हैल्प चाहते हैं कोई भी आपकी प्रॉब्लम है आपको मैं बहुत ही कम टाइम में solution दोंगी, insya Allah अपकमें मुख्यों